हेलो दोस्तों नमस्कार कैसे हैं आप सब आशा करता हूँ कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे मैं विरद आप लोग का सेलेक्शन मेंटर पर बहुत बहुत सवागत करता हूँ आज का टॉपिक है इंडियन पॉलिटी में पावर्स अफ दे प्रेसिडेंट आप देख सकते हैं रास्टपती की शक्तियों के बारे में आज हम लोग को पढ़ना है रास्टपती की जो शक्तियां हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट ये चैप्टर है यहां से कॉश्चन्स आपके एक्जाम में जरूर आते हैं खास कर अगर आप UPPSC की किसी एक्जाम की त्यारी कर रहे हो या फिर SSC वेगरे में भी यहां से कॉश्चन्स जो है वो बनते हैं अच्छे कासे कॉश्चन्स बनते हैं तो जल्दी से जल्दी सभी लोग लाइव हो जाईएगा सेशन को शेयर करिए अधिक से अधिक लिंक को शेयर करिए लोगों के साथ में जिससे की और सारे लोग यहां पर जुड़ सकें और उन तक ये जो लेक्चर है वो बहुत सकें उनको भी फायदा मिल सकें पूरता निशुल क्लासेश चल रही है समिक्षा अधिकारी के लिए पॉलिटी मैं आपको यहां पर पढ़ा रहा हूँ बहुत यह अच्छी तरीके से क्लासेश है आप इनको वन बाइवन प्राप्त कर सकते हैं प्लेलिस्ट में इंडियन पॉलिटी विरत दुबे यह से करके टाइटल है वहां पर आप जाएंगे तो आपको दिखेगा उस पे क्लिक करके आप सारे के सारे लेक्षर्स जो है वन बाइवन ले सकते हो ठीक है किसी कोई सीक्वेंस अगर छूट गये है किस चीज के बारे में power of president हिंदी में कहेंगे इसको रास्टपती की शक्तियां क्या कहेंगे रास्टपती की शक्तियां ठीक है रास्टपती की शक्तियों के बारे में हम लोग क्या क्या चीजे जानेंगे पहले तो ये जानेंगे कि रास्टपती की शक्तियों का स्रोत क्या है कहां से ये स्रोत है कहां से इनको मिलती है पावर्स और क्या किसी आर्टिकल में इसको डिफाइन किया गया है या फिर क्या किसी आर्टिकल का टाइटल है ये राश्पती की शक्तियां या फिर अलग-अलग जगहों पर इनको प्राप्त किया सकता है कितने प्रकार की शक्तियां है और इन शक्तियों का प्रयोग राश्पती किस प्रकार से करता है किस प्रकार से करता है इन सब चीजों की जानकारी आज के इस टॉपिक में हम लोगों को होने वाली है और इससे relevant जो भी चीज़े रहेंगे वो हम discussion करेंगे काफी लंबा chapter है power of president तो इसको part 1 के रूप में हम लोग जानेंगे power of president part 1 रहे गई part 2 फिर पढ़ेंगे ऐसे करके जितने भी parts की 2 या 3 part में खतम हो जाएगा ज्यादा लंबा session नहीं रखेंगे तो चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं lecture की शुरुआत करने से पहले एक शुटी सी information आपको किसी प्रकार की कोई जानकारी चाहिए तो आप हमाई साथ telegram में जुड़ सकते हो सभी प्रकार के class के जो link है सभी प्रकार के class के जो link है वो आपको इसी telegram ID पर मिलते हैं और साथी साथ आप इस पर जुड़ने के लिए इस link का प्रयोग कर सकते हो या फिर हम कह सकते हैं इसको आप type करेंगे अपने telegram में तो आपको ये channel दिख जाएगा इस channel में इस तरीके का photo लगी हुई है और आप आसानी से पैचान सकते हो इस telegram link को t.me slash selection mentor कॉनपूर या फिर आप telegram में जाकरके add the rate selection mentor कॉनपूर लिखोगे तो आपको ये आपर मिल जाएगा ठीक है तो चलिए शुरुआत करते हैं याँ पर आपको मैं बताता हूँ याँ पर president की जो power है राश्टपती की जो शक्तियां है उसके बारे में तो सबसे पहले तो राश्टपती की जो शक्तियां हैं उनका सुरोत जो है मूल रूप से अगर देखा जाए तो सम्विधान है समविधान से शक्तियां प्राप्त होती है अगर हम सोर्स की बात करते हैं तो समविधान से शक्तियां प्राप्त हुई है किसको सक्तियां प्राप्त है किसको सक्तियां प्राप्त है समविधान से राष्टपती को ठीक है तो राष्टपती जो है वो ये शक्तियां कहां से प्राप्त करता है प्रेसिडेंट ये शक्तियां जो है वो समविधान से प्राप्त करता है अब समविधान को जब आपसे कभी-कभी question पूछा सकता है कि समविधान को शक्तियां कहां से प्राप्त है तो समविधान के शक्तियों का स्रोत जो है वो कौन है जनता है ठीक है people of India ठीक तो ध्यान रखना people of India जो है वो source of power है constitution का और president के power का जो source है that is constitution यानि की रास्टपती ठीक है यानि की समविधान constitution यानि की समविधान ठीक simple से बात है और कुछ भी नहीं अब यहाँ पर अगर किसी के मन में doubt आ रह कुछ के बारे में सुना था उसकी जो योग्यता हैं उनके बारे में सुना था तो अलग-अलग articles में था तो क्या किसी article में एक title है president का power तो मैं आपको बता दू समविधान के किसी article का title नहीं दिया गया है राश्पती की शक्ति थी किसी समविधान के किसी अनुछेद में रा करते हैं कि राश्टपति को संपूर्ण सम्विधान में अलग-अलग प्रकार की अलग-अलग जगहों पर शक्तियां मिली हुई हैं और्डर्स कह लीजिए आप उनको आदेश कह लीजिए या फिर उनके पावर्स को यूज करने के तरीके कह लीजिए उन सब को हम लोग राश राश्पति को किस प्रकार की शक्तियां मिली हुई हैं कहां कहां से कितने प्रकार की शक्तियां मिली हैं उसको अगर हम अनलाइज करें और उनको अगर हम क्लासिफाई करें तो हमें पता चलेगा एक तो राश्पति के पास में कारेपालिका का मतलब होता है एक्जिकिटिव पावर्स जो हैं वो प्रेसिडेंट के पास में हैं इसके अलावा कुछ विधाई शक्तियां भी हैं विधाई शक्तियां का मतलब हो गया विधाई शक्तियां का मतलब हो गया लेजिसलेटिव पावर्स जो होती हैं लेजिसलेटिव powers कुछ हैं जो president के पास में हैं उनके ओपर discussion रहेगा इसके अलावा कुछ रास्पती की नियाईक शक्तियां है कुछ रास्पती की क्या है नियाईक शक्तियां नियाईक शक्तियों को हम लोग बोलते हैं Judiciary powers, ठीक है? इनको क्या बोलते हैं? Judiciary powers, इसके अलावा भी कुछ शक्तिया हैं, जैसे की वित्तिय शक्तियां, वित्तिय शक्तियों को हम लोग क्या बोलेंगे? Financial power, ठीक है? वित्तिय शक्तियां हैं, इसके अलावा military related powers हैं, जिनको हम लोग सैने शक्तियां बोलेंगे, सैने श शक्तियों का मतलब क्या हो गया डिप्लोमेट पावर्स जो है उनके पास में और कुछ जो है उनके पास में आपात कालिन शक्तियां हैं आपात कालिन शक्तियों का मतलब हो गया emergency power तो देखें कौन-कौन से प्रकार की powers हमको देखने को मिली emergency powers है, diplomatic powers है और इसके अलामा military powers है, financial powers है, judiciary powers है legislative powers है और executive powers है इस प्रकार से राश्टपती की शक्तियां जो है पूरे सम्विधान में आपको अलग-लग जगहों पर देखने को मिलती है तो इन में से हम आज कुछ शक्तियों के बारे हम discussion करेंगे देखते हैं कितनी शक्तियों का discussion हो सकता है फिलाल हम discussion करना जा रहे हैं कारेपालिका की शक्ति, ठीक है, तो आप heading क्या डालोगे, executive powers, executive powers, ठीक है, इसको हिंदी में क्या बुलेंगे, इसको बुलेंगे कारेपालिका की शक्तियां, कारेपालिका की शक्तियां, या कारेपालिका से संबंदित शक्तियां, से संबंदित, ठ शक्तियां अब यह क्या है पहले तो इसको समझते हैं कारेपालिका क्या होती है हलाकि कारेपालिका के बारे हम बाद में डिस्कुर्शन करेंगे पुरी तरीके से दिखे हमारे देश में हमारे देश में जो संसद है उसका प्रमुक रूप से कारे क्या है उसका प्रमुक सार सारी चीजों का संचालन करता है उसको बोलते हैं कारे पालक क्या बोलते हैं उसको कारे पालक का मतलब हो गया एक्जीकुटिव ठीक है और इसी एक्जीकुटिव अब इस विधी को लागू करने के लिए कुछ पावर दी जाएंगे इस पर्टिकुलर व्यक्ति को जो व्य ऐसे लोगों का समू जो देश में कानून विवस्था लागू करवाते हैं, देश को संचालित कराते हैं, देश की चीजों, देश में विधी को इंप्लिमेंट करवाने का प्रयास करते हैं, उनको हम लोग बोलते हैं कारे पालक, एक्जिकुटिव, ठीक है? तो इनी एक्जिक पावर्स में क्या क्या चीज़ हम लोग पढ़ेंगे अलग-अलग आर्टिकल्स का मुद्दा हम यहां पर उठाएंगे सबसे पहले हम मुद्दा उठाते हैं आर्टिकल नमबर 53 का अनुच्छे त्रेपन में कुछ विशेश शक्तियां जो हैं दी गई है मैंने आप लोग अन कि में संग की कारेपालिका की शक्ति है किसकी है संग की कारेपालिका की शक्ति संग की कारेपालिका संग की कारेपालिका की शक्ति के बारे में डिसकेशन दिया हुआ है माफ किजेगा शक्ति ठीक है तो संग की कारेपालिका की शक्ति के बारे में कहां दिया हुआ आर्टिक executive अब union executives के जो power है वो power है किसके पास ठीक है वो power है किसके पास इस पर हमने discussion किया था और लिखा आया था कि union executives की जो power है वो president के पास होती है किसके पास होती है president के पास तो यह अपने आप में देखे एक power आपको president की पता चल गई executions related एक पावर आपको पता जल गई कि रास्पति के पास में ही संग की सारी कारेपलिका की शक्तियां रहेंगी और ये भी बताया गया था कि वो इन शक्तियों का प्रयोग या तो स्वयम कर सकता है और या फिर अपने अधीनस्त अधीकारियों द्वारा करवा सकता है ठीके, subordinate officers के द्वारा या self इस पावर का यूज़ कर सकता है लेकिन दोनों माध्यमों में समविधान के अनुसार एक term लिखाया गया था इन कारेपालिका की शक्तियों का प्रयोग करवाएगा इन subordinate officers से तो ये एक article number 53 में आपको एक power पता चल गई प्रेसिडेंट की ठीक है, इस power से लेटेट किसी कोई doubt है तो कोई भी संग की कारेपालिका की जो शक्ति होती है union executives की जो भी power होंगी वो सारी की सारी किस के अंदर होती है प्रेसिडेंट के अंदर होती है इसका मतलब ये है कि देश में कुछ भी होता है तो हर चीज जो है उसके लिए responsible कौन है उसके लिए responsible है हमारे जो रास्पती है उनही के अनुसार उनही की power को ही लेकर के लोग काम करते है जैसे घर में कोई भी चीज हो रही तो दादा जी की सहमत ही से हो रही है ऐसा चीज यहाँ पर आपको यहाँ पर मानते वह दिखाई दिता है ठीक है clear हो गई बात यहाँ तक सभी को किसी कोई doubt कोई doubt नहीं चलिए ठीक है मैं आगे बढ़ता हूँ फिर आगे बढ़ता हूँ अगला point यहाँ पर discussion करता हूँ article 53 के बाद में मैं आप लोगों से discuss करना चाहूँगा article number 70 article number 74 देखिए article number 74 में क्या है अनुच्छे चोहतर में क्या दिया गया है कि रास्पती अपनी कारेपालिका के प्रयोग में सलाह देने के लिए देखिए यहाँ पर जो बात कही गई थी ना अधिनस्त अधिकारी अब यह अधिनस्त अधिकारियों के लिए ही यहाँ पर article 74 है कि रास्पती अपनी कारेपालिका के प्रयोग में रास्पती अपनी कारेपालिका के प्रयोग में अपने execution में अगर देखा जाए कुछ लोगों को appoint करता है और वो जो लोग होते हैं वो होते हैं मंत्री वो कौन होते हैं मंत्री और उन मंत्रियों का वो जो समू होता है उसको बोलते हैं मंत्री परिशद मंत्री परिशत को English ने बोलेंगे Council of Minister Council of Minister ठीक है? अब Council of Minister में Council of Minister में धेर सारे मंत्री होते हैं बहुत सारे मंत्री होते हैं ठीक है? अलग-अलग मंत्राले जो है ये समालते हैं अलग-अलग मंत्री होते हैं ठीक है? अब यहां पर ये कहा गया है कि ये मंत्री जो है ये कौन है इसके बारे में आर्टिकल 74 में बोला गया है कि ये जो भी मंत्री लोग है जितने भी सारे मंत्री होते हैं बहुत सारे जो मंत्री होते हैं ये सारे के सारे मंत्रियों का काम क्या है ये सारे के सारे मंत्री जो है वो सलाह देंगे एवं सहायता करेंगे सलाह एवं सहायता करेंगे किसकी? राष्टपती की देखे ध्यान रखे मंत्री परिशद जो है आर्टिकल 74 में का आगया है कि मंत्री परिशद जो है वो क्या करेगा? सलाह एवं सहायता देगा किसको? राष्टपती को ठीक है और इस मंत्री परिशद में सारे के सारे हैं मंत्री ही लेकिन इन में से इन सभी मंत्रियों में से एक मंत्री को इनका जो है जैसे class में monitor होता है ना उसी तरीके से class monitor यानि कि एक प्रधान व्यक्ति बना दिया गया इन सभी मंत्रियों में एक व्यक्ति को प्रधान कर दि एक मिनिट ये जो प्रधान मंत्री है तो आपको ध्यान रखना है ये प्रधान मंत्री मंत्री परशद का ही एक सदस्य होता है अब इसकी discussion यहाँ पर क्यों हो रही है इसका discussion इसलिए हो रहा है ये पूरा का पूरा जो ये दल आप देख रहे हो ये सारा का सारा दल करता क्या है ये सारा का सारा दल, including प्राइम मिनिस्टर, ये सब लोग करते क्या हैं, ये राजपती को सलाह एवं सहायता देते हैं, अब यहाँ पर आर्टिकल 74 में एक और बात भी दी गई है, कि सलाह एवं सहायता को मानने के लिए राजपती जो है, बाध्धे होगा, ठीक है, बाध्धे होगा, ये राजपती जो है, वो इसी सलाह एवं सहायता के अनुसार ही अपने काम करेगा, अब आप इसको इसकी शक्ती कह लें, या मजबूरी कह लें, शक्ती तो यहाँ तक है, ये तो मजबूरी है, ये शक्ती नहीं है, शक्ती जो है, आपको कहां तक मिलेगी यहां तक, कि राश्पति को सलाह लेने की शक्ती है किन से प्रधान मंत्री से और उनकी मंत्री परिशत से ठीक है तो ये प्रधान राश्पति को सलायम सहाथा देने के लिए होते हैं council of minister मंत्री परिशत ठीक है इसके बारे में विस्तरी discussion करेंगे जब आगे जो है मंत्री परिशत के बार प्रदाय करेगा, और प्रेसिदेंट ही बाकी सारे मिनिस्टर्स को भी आपॉइंट करेगा, क्यों करेगा, कैसे करेगा यह सब अन्यमंद्री पढ़ेंगे तब समझाएंगे, लेकिन प्रदाय मंतरी की सलहापर नर्यों करेगा, लेकिन करता कौन है? राश्पती करता है, प्रधान मंत्री को भी appoint president करेगा और अन्य मंत्रियों को भी appoint जो है, वो president ही करेगा अब जब appointment की बात यहां पर आ गई है, तो एक प्रश्ण आपके मन में आना चाहिए कि क्या राश्पती कुछ अन्य लोगों को भी appoint करता है तो आपको समझना है राश्ट्पति की न्यूक्ति से संबंधित का मतलब यह हो गया कि किन्हे किन्हे राश्ट्पति जो है वो एपोईंट कर सकता है अगर हम देखा यह भी execution में ही है यह उनका work है कार रहे है अगर हम बात करें सबसे पहली बात अभी आपने देखा संग के मंत्रियों की जो मंत्री परिशद होती है वो संग के मंत्रियों को एपॉइंट कर सकता है ठीक है यानि की यूनियन मिनिस्टर्स जो होते है उनको एपॉइंट करने की इसके पास पावर होती है इसके अलावा राज्यों के जो राज्यपाल होते हैं राज्यपाल उनको एपॉइंट करता है ये राज्यपाल का मतलब हो गया गवर्नर्स अफ दे स्टेट्स उनको एपॉइंट करता है इसके अलावा एपॉइंट्मेंट में बहुत ही महत्यपूर्ण रूप से अकर देखा जाए जो सुप्रीम कोर्ट है और जो अलग-अलग स् र्चिस ओ या अधर जज़्म सेबको एपॉइंट करने काम किसका होता है प्रेषिडिंट्ट का होता है इसके अलामां बहुत इंपॉइंट है भारत का जो महा नियाएवादी है महा नियाएवादी me taking this UK इसको कह सकते हैं कि भारत का जो महा मैंवादी उसको स्कुत करने का का भी किसके पास में आता है राश्पती के पास में आता है देखिए इन सब में राश्पती का एपॉइंट में और भी हैं बहुत सारे हैं महानयावादी से संबंधित और भी लोग है नियंतरक मालिका परिक्षक हैं ये सब लोग भी है देखिए नियंतरक मालिका परिक्षक भी महालेखा परिक्षक इसको क्या बोलते हैं कैग बोलते हैं तो इसको एपॉइंट करने का काम भी है महानियावादी को एट ओर्नी जनरल बोलते हैं क्या बोलते हैं एट ओर्नी जनरल एजी लिख सकते हो आप इसके लावा, UPSC के अगर हम बात कर लें, UPSC, संग लोग सिवायोग जिसको बोलते हो आप, UPSC के जो अध्यक्ष होते हैं, अध्यक्ष, ठीक है, और उनके जो दूसरे सदस्य होते हैं, इन सब को एपॉइंट करने का काम भी किसका होता है, प्रेसिडेंट का होता है, और किन अधर जो election commissioners होते हैं, यानि election commissioners, ECs and chief election commissioner, उन दोनों लोगों को एपॉइंट करने का काम किसका होता है, राश्चपती का होता है, राश्चपती एपॉइंट करता है, इसके अलामा अगर हम देखें, जो राश्ट्री अलपसंख्यक आयोग है, राश्ट्री अलपसंख्यक, ठीक है, तो इसको हम लख सकते हैं, national minority commission, ठीक है, इनके जो अध्यक्ष होते हैं, chairman, अध्यक्ष, और इनके जो सदस्य होते हैं, members, इनको एपॉइंट करने का काम भी किसका होता है, president का होता है, ठीक है, इसके अलामा और किसको एपॉइंट कर सकते हैं, इसके अलामा राश्ट्री महिला आयोग, ठीक है, आपको मलूँ है, राश्ट्री महिला आयोग, जो है, उसके भी जो chairman है, उसके भी chairman और जो members है, उनको एपॉइंट करने का काम होता है, इसके अलामा और किनको एपॉइंट कर सकते हैं, इसके अलामा राश्ट्री मानवा धिकार आयोग, Human Rights Commission जिसको बोलते हैं आप उनके साथ भी यही चीज है उनके भी चेर्मेन को और मेंबर्स को एपोइंट करने का काम इनका होता है बहुत सारे एपोइंट मेंट हैं बहुत सारे लोगों को एपोइंट करते हैं इसके अलामा अगर देखा जाए तो अनसूचित जाती और अनसूचित जन जाती ठीक है यानि शिडूल कास्ट और शिडूल ट्राइब Class Commission जो होता है इनका जो आयोग होता है इनके भी चेर्मेन और मेंबर्स को एपोइंट करने का काम किसका होता है प्रेसिडेंट का होता है इसके अलामा पिछड़ा वर्ग आयोग पिछड़ा वर्ग ठीक है ठीक तो पिछड़ा वर्ग आयोग जो है माइनरिटी क्लास कमिशन बैकवर्ड क्लास कमिशन जिसको बोलते हैं बैकवर्ड क्लास कमिशन जो है उनके भी उनका जो आयोग है उसके भी चेर्मेन और मेंबर को करता है इसके अलामा संग राज्य संग राज्य छेत्र जिनको आप केंद्र शासित प्रदेश बोलते हैं तो यूटीज के कुछ जगहों पर राज्यपाल होते हैं उनको एपॉइंट करना और कुछ जगहों कुछ जगहों पर प्रशासक होते हैं प्रशासक एड्मिस्टेटर자itar कुछ जगहो होते हैं ठीक है और कुछ जगहों पर मुख्यमंत्री बगर भी होते हैं मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री तो इन लोगों को करने का काम जो है जैसे दिल्ली और बढ दिदि電 झ然后 पुढ़ sono in इनके जो Chief Nisters होते हैं, इनको Appoint करने काम भी President का होता है Clear है? इसके अलामा With Aayog के जो With Aayog जो होता है इसका गठन करते हैं ये With Aayog इनके appointment करते हैं और साथी साथ राजभाशा-Aayog के लोगों का राजभाशा-Aayog इनके लोगों का Appointment भी कौन करता है President करते हैं, तो आप देख रहे हैं एक बहुत विस्तृत chain है बहुत बड़ी appointment related जिम्मेदारी है President के पास में इन सब लोगों को Appoint करने का काम जो है, वो President करते हैं ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना चाहिए अब इन में से किसी का भी नाम आपके एकजाम में आ सकता है, क्योंकि इसको Appoint करते हैं, किसको Appoint नहीं करते हैं ऐसे करके आपके options आ सकते हैं कई प्रकार के ठीक है? तो आपको ध्यान रखना है कि वो किनको किनको Appoint करते हैं इतनी सी बाद सबको समय में आगई की नहीं आगई? चलिए, अब appointment से related ये बात आपको article number 74 से सम्बंदित थी और वो मैंने आपको आगे सब चीजें बता दी article number 74 का सहारा लेते हैं ठीक है? चलिए, article 74 के बाद एक और article आपको मिलेगा, article number 78 ये भी राश्पती की शक्तियों से सम्बंदित है, किस प्रकार से है? देखे, अभी मैंने आपको बताया था, article number 74 में कि जो मंत्री परिशद होती है, मंत्री परिशद, उससे सलाह एवं सहायता लेने का अधिकार है, किसका राश्पती का? ये चीज मैंने आपको पतायी थी न, सलाह का मतलब हो गया, advice, और सहायता का मतलब हो गया, aid, तो aid and advice, ये लेने का अधिकार है, राश्पती का मंत्री परिशद से, ये मंत्री परिशद इनको सलाह देती है, और उसी का अंसार वो काम करते हैं, तो अब यहाँ पर एक point है, कि आर्टिकल सेवेंटी एट का क्या काम है, आर्टिकल सेवेंटी एट का क्या काम है, काम ये है, कि प्रधान मंत्री जो होते हैं, आर्टिकल सेवेंटी एट के according, जो प्रधान मंत्री होते हैं, जो मंत्री परिशद के प्रधान जिनको मैंने आपको बताया था, प्राइम मिनि का मुख्यकार जो है अपने मंतरी परिशेद के साथ आंतरिक संबंद बना करके उनके साथ ताल्मिल बना करके रास्ट को सही Тамस copet करना तो अब यह मंत्री परिशद मंत्री परिशद रास्पति और प्रधानमंत्री और मंत्री का काम ये है कि ये जो निर्णय है इस निर्णय के बारे में ठीक है इस निर्णय के बारे में ये जो डिसीजन लिया गया है संग के मामले में ये जो निर्णय लिया गया है इस डिसीजन के बारे में वो रास्टपती को सूचना दें किसको दें रास्टपती को रास्टपती को सूचना दें तो इसका मतलब क्या हो गया राष्टपती को ये अधिकार है किस चीज का कि संग के मामले में मंत्री परिशद और प्रधान मंत्री ने क्या निर्णे लिया है उसकी जानकारी राष्टपती ले सकता है या लेगा ठीक है और जो भी देखे ये प्रधान मंत्री का ड्यूटी है कि राष्टपती जो भी इस निर्णे के बारे में जो भी सूचना मांगेगा वो सूचना इन्हें प्रवाइड करनी ही होगी यानि प्रेसिडेंट का देखे आपर एक राइट है हमने आपको अपना सारा अधिकार दे दिया है मतलब राष्टपती क्या कर रहा है प्रधान मंत्री और उसके मंदिपरिश्ट को सारा अधिकार दे रहा है कि भी या राष्ट को समालो चलाओ बढ़िया संचालित करो लेकिन संचालित करते समय आप जिस प्रकार का निर्णे ले रहे हैं वो ऐसा नहीं कि आख मूंद करके बैठेगा ये इनसे पूँच भी सकता है कि भाईया वो फला मामले में आपने और आपके मंति परश्वत ने क्या निर्णे दिया है जरा मुझे बताइए यूनियन का मामला है वो तो प्रधान मंत्री इस पर मना नहीं कर सकता है प्रधान मंत्री को ये निर्णे जो लिया गया है वो निर्णे जो है वो बताना पड़ेगा हर हाल में देना पड़ेगा इसकी सूचना जो है वो देना पड़ेगा तो ये राश्पती का क्या है एक आधिकार है अच्छी तरीके से आधिकार है यह हमको द्यान रखना चाहिए इसी से रिलेटेड आर्टिकल 78 से रिलेटेड यहाँ पर मैं आपको आर्टिकल 77 पर भी ले चलता हूँ और आर्टिकल 77 में कहा गया है कि भारत की जितने भी कारेपालिका के कार्रे होते हैं, वो सब राष्टपती के नाम से होते हैं, किसके नाम से होते हैं? राष्टपती के नाम से. राश्पती के नाम से सारे काम होते हैं यानि सरकार ने अगर कोई निर्णय लिया है और वो इंप्लिमेंट हो गया है तो इसका मतलब है कि राश्पती की उसमें पर्मीशन है या आर्टिकल 74, 77 कर देखे कितना नजदीक का संबन्द है यहां पर देखे आप ऐसे समझे लिजे एक एक एक्जामपल दे रहा हूं वाला कि यह awkward लग सकता है किसी को एक्जामपल लेकिन मैं केल समझाने के purpose से ले रहा हूं इसका किसी अन्य प्रकार से कोई दूसा आर्थ ना निकाला जाए एक एक एक्जामपल है suppose that कोई छेतर है किसी छेतर में कोई गैर कानूनी कारे हुआ है गैर कानूनी कारे और हुआ नहीं है हो रहा है लगातार हो रहा है लोगों के संग्यान में है सब जानते हैं कि फड़ा आदमी जो है नगर का एक विक्ति ऐसा है जो गैर कानूनी काम लगातार कर रहा है तो स्वभाविक सी बात है जब लोगों को मालूम है तो समंदित थाना छेत्र जो है उसको भी मालूम होगा हा या नहीं फिर भी वो ये काम करता जा रहा है तो हम लोग क्या कहते हैं थाने से उसकी क्या है साथ गांट है यानि कहीं न कहीं थाने साथ गांट होने का मतलब क्या हो गया साथ गांट होने का मतलब योगा कि उसकी जानकारी में है लेकिन फिर भी वो कर रहा है इसका मतलब हम लोग को मालूम है हम लोग को समझना चाहिए कि थाने दारों को मालूम है और वो इसके उपर कोई action नहीं ले रहे हैं अब ये जो व्यक्ति कारे कर रहा है अब ये उचित है या अनुचित है उससे मतलब नहीं है हमें लग रहा है कि गयर कानूर नहीं है लेकिन थाना जो है उसको permission दे रहा है इसका मतलब, चाहे वो सीधे-सीधे दे रहा हो, लिखीत रूप में दे रहा हो, या मौन रूप में वो परमिशन दे रहा हो, तो दे रहा हो, कहने का मतलब यह है कि अगर किसी थाना-चेत्र में कोई दुरघटना इस दरिके की घटित होती रहती, लगातार कोई गयर कानोनी कारवाई होते रहती तो हम लोग उसको क्या करते हैं कि ये तो इनी की परमीशन से हो रहा है इनकी परमीशन के बगार थोड़ी हो सकता है ये काम तो similarly जैसे प्रधानमंत्री जो काम करते हैं, प्रधानमंत्री जो भी काम करते हैं, प्रधानमंत्री बार-बार कोई काम ले रहे हैं, देश के मामले में तमाम सारे निरणाय आप देख रहे होंगे, अब जैसे प्रजेंट गवर्मेंट है, उसका दूसरा कारेकाल चल रहा है, तब से लेकर के बहुत सारे issues हैं जो आप लोगों को मालूम है उसका मैं नाम यहाँ पर नहीं लना जाओंगा जो आपके सामने आते हैं और आप उन पर विरोध भी अपना दर्ज कराते हैं कई बार तो आप ध्यान रखिए कि यह जितने भी मामले हैं इन सब की जानकारी राश्टपती को है इन फैक्ट यह सारे काम राश्टपती के नाम से ही यह व्यक्ति कर रहे हैं ठीक है तो आप समझे कर जरूर यह रहे हैं लेकिन नाम किसका है राश्टपती का है परमीशन इनकी है तो क्यों मानी जाती है कि राश्पती की उसमें सहमती है क्योंकि आर्टिकल 78 में लिखा हुआ है कि राश्पती संग के निर्णय के मामले में जो भी जानकारी है वो उनसे मांग सकते हैं प्रधान मंत्री से और उस पर अपनी जो भी कारेवाई है वो कर सकते हैं अब अगर कोई का हो रहा है तो इसका मतलब इमाना जाएगा कि आर्टिकल 78 का प्रयोग किया हो उन्होंने पूचा होगा मामिले में आप क्या और ले रहे हैं Hour सो दो सेंगे संग पर लागू हो रहा है तो सेंगे दूसरे के लेकर के 78, 78 और 77 के वारे में हमने क्या काया इनको पूरा द्यान से समझेगा, तो ये है हमारा, आमको ये समझ में आ रहा है कि राश्च्पती के पास में किस तरीकी की कारेपालिका से संबन्दित जो हैं, वो शक्तियां हैं, हलाकि अभी कारेपालिका संबन्दित कुछ और शक्ति हैं, जिसके उपर हम लोग डिसक्शन कर लेते हैं, जैसे, अभी मैंने आपको एपोइंट्मेंट के बारे में बताया था, तो प्रेसिडेंट के लगबग 14-15 प्रकार के एपोइंट्मेंट मैंने आपको बताया थे, कि अपको इतने प्रकार के एपोइंट्मेंट कर सकता है। इसके अलामा एक और चीजा आपको द्यान रखनी है, कि प्रेसिडेंट जो है, वो उसके पास में रिमूवल का भी अधिकार है। पॉइंट कर भी किया है जैसे उनमें से एक हैं संग के जो मंत्री हैं मैंने आपको बताया था संग के मंत्री जो होते हैं जैसे मंत्री परिषद के जो सदस्य होते हैं उनको कौन करता है उनको पॉइंट करता है तो ऐसे मंत्रियों को राजपती हटा भी सकता है पर इसके जो के राज्यपालों को भी एपॉइंट करते हैं और राज्यों के राज्यपालों को हटाने का अधिकार भी प्रेसिडेंट के पास होता है तो राज्यपाल का मतलब गवर्नर्स जो होते हैं स्टेट्स के उनको हटाने का काम भी इनके पास होता है इसके अलावा मैंने आप ल तो देन प्राजपति के इच्छ से जब तक राशपति चाहेंगे गंगे उस हुसी तौन ऑप इस आघना आनीयुच्गल को इंग्लिश में हम लोग pleasure of precedent कहते हैं राश्पती की इच्छा के अनुसार राश्पती की जब तक खुशी है राजी है तब तक जो है वो इस पत परते हैं इसका मतलब इन लोगों को यह क्या कर सकते हैं इन्हें जो है वो remove भी कर सकते हैं जब उन्हें अनुचित लएगा या उ incident related वो क्या है उसमें कहा गया है कि राश्ट पती जो है रास्ट पती आकस्मिक करीया कैजूली आचानक से असाधारन प्रस्थितियों Ou ठीक है, uncertain conditions में, असाधारण conditions में, uncertain conditions जो हैं, उनमें जो अलग-अलग राज्यों के राज्यपाल हैं, भी मैंने बता है, राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है, राज्यपालों की नियुक्ति कौन करता है, प्रेसिडेंट करता है, अब राज्यपालों की नियुक्ति अगर प्रेसिदेंट कर रहा है तो हो सकता है कि किसी राज्य के प्रेसिदेंट हो जो अपने करतव्यों का सही तरीके से पालन कर पाने में अक्षम हो या फिर हो सकता है किसी राज्य के जिस राज्य के वो राज्यपाल है उस राज्य में गवर्नेंस जो है वो सही तरीके से ना चल हो तो ऐसे में राश्ट पती जो है क्या कर सकता है राज़्पाल के कृतियों का निर्वाहन कर सकता है इसका मतलब क्या हो गया राज़्पाल के कृतियों वो राज़ेपाल के कारे को कर सकता है पर वो समय राज़ेपाल नहीं कराएगा वो कहलाएगा president ही एनि president जो है वो राज़ेपाल के कर्तवियों का निरवान ही जैसे आप state emergencies वगरा में देखते हो उसके बारे में आँ पर है हलाकि state emergency का provision अलग है लेकिन राश्पती जब राजपाल के कर्तवियों का निर्भान करता है तो ये शक्ति भी राश्पती के पास में है और ये शक्ति उसे कहां से मिलती है आर्टिकल लंबर 160 से मिलती है ठीक क्लिर है तो ये मैंने आपको कुछ विशेस प्रकार के अगर देखा जाए तो जो प्रेसिडेंट की एक्जिक्यूटिव पावर्स जो थी उसके उपर मैंने डिसकेशन किया है कल मैं आप लोगों से जब डिसकेशन करूँगा तो मैं आपके दूसी शक्तियों के बारे में भी बताऊंगा जैसे जो लेजिसलेटीव पावर्स हैं उनके उपर हम लोग डिसकेशन करेंगे अगर लेजिसलेटीव पावर्स जो है वो पूरी हो जाती है तो उनके बाद हम लोग डिसकेशन करेंगे दूसरे तरीके की जो उनके पास पावर्स है जैसे जुडिशेल पावर वगरा हैं उनके ओपर भी आजी ना पावर्ष क्रवा सब्सके अब करनेयin जो कि विदहाई शक्तियां जो हैं विदान से समंदिक टैयां विदी शक्तियां लेजिट्टी पावर्ष आज पसंदाया और अप अ अपना प्रेम इसी तरह से सेलेक्शन मेंटर पर वसाते रही है, मुलाकात करेंगे कल फिर तब तक के लिए धन्यवाद.